हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल के दिन की बात करें, यस कल सुबह इस चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होने वाला है, उसको गलती से भी मिस मत करना, रिमाइंडर सेट करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट हम कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों फाइनली जिस बात का डर था वो फाइनली हम लोग को सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो तो ये पॉइंट को मैंने एक इसके पहले एक बहुत ज़बरदस्त हम लोग को चीज़ें देखने को मिली थी, तभी मैंने मेंशन किया था कि भविष्य में, अभी वो भविष्य कब आएगा हमें नहीं पता, एक दिन के बाद आएगा, एक वीक के बाद आएगा, एक महीने के बाद आएगा, या फिर एक साल के बाद आएगा, या फिर दो साल के बाद, तीन साल के बाद, हमें नहीं पता, बट होगा ज़रूर। तो वही चीज़ फाइनली हम लोग को अभी होते हुए देखने को मिली है। पॉइंट नंबर वन, तो वो क्या चीज़ है वो मैं आपके सामने रखूंगा। पॉइंट नंबर टू, जो चीज़ें अभी आप लोगों को देखने को मिल रही है तो क्या वो गड़बड़ है, क्या कोई फ्रॉड है, धोखेबाजी है, मतलब जिस प्रकार की चीज़ें यूजुअली लोगों के सामने मतलब उनको लग रहा होगा, क्या वो वैसा है या फिर कुछ और है, तो वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को स्पष्टता से यहाँ पे एक्सप्लेन करके रखने वाला हूँ, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देख लेना। तो दोस्तों आज के दिन आप देख सकते हो GMM Pfaudler, yes ये जो स्टॉक है ज़बरदस्त गिरा है, पंद्रह परसेंट, सवा पंद्रह परसेंट मेगा क्रैश हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड ऑलरेडी खबर हम लोग को कल लेट नाइट ही देखने को मिली थी, बट स्टिल बहुत ज़्यादा अनक्लैरिटी थी, क्योंकि जिस प्रकार की न्यूज़ सामने आई थी कि सवा करोड़, सवा करोड़ मतलब एक करोड़ तीस लाख शेयर्स प्रमोटर बेचने का बात कर रहे थे। मैं रुपीज़ की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं नंबर ऑफ शेयर्स की बात कर रहा हूँ। इसलिए आपने सही सुना, सवा करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स प्रमोटर बेचने की बात कर रहे थे, विच इज़ अप्रोक्सीमेटली थर्टी परसेंट वो बात यहाँ पे कर रहे थे। तो इतना बड़ा अमाउंट क्या वो मतलब शेयर्स क्या एक ही टाइम पे वो बेचेंगे, क्योंकि उतना खरीदने वाली भी तो डिमांड चाहिए, तो इसलिए बहुत ज़्यादा डाउट थी। बट फाइनली इसी से रिलेटेड अभी हम लोग को सारा डेवलपमेंट आज के दिन देखने को यहाँ पे मिला है। सो क्या पूरे के पूरे शेयर्स बेचे गए या फिर कुछ ही शेयर्स बेचे गए, तो वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। तो आप देख सकते हो सवा पंद्रह परसेंट की ज़बरदस्त गिरावट, मतलब आप देख सकते हो प्रीवियस क्लोजिंग देखिए one nine two four point seven zero का था, वन नाइन टू फोर ही बोल लेते हैं। एंड आज के दिन की अगर हम लोग क्लोजिंग की बात करें तो क्लोजिंग देखिए कहाँ पे हो गई, वन नाइन टू फोर से वन सिक्स थ्री टू, मतलब नियर बाय तीन सौ पॉइंट की दमदार गिरावट, सवा पंद्रह परसेंट की दमदार गिरावट GMM Pfaudler में आज के दिन देखने को मिला। आप पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देखोगे तो क्लियर कट समझ में आ जाता है ये नोज डाइव इसी के चलते होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। सो दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि शेयर होल्डिंग पैटर्न ही इस सवाल का यहाँ पे जवाब है। एंड इसके पहले भी मैंने आप लोगों को इसी से रिलेटेड बातें बताई थी कि भविष्य में आज नहीं तो कल यहाँ पे होने ही वाला है। सो अगर आप लोग प्रमोटर के ऊपर क्लिक करोगे तो ये नाम आपको देखने को मिलेगा, फॉडलर। यस दोस्तों फॉडलर इनकी अगर हम लोग बात करें तो ये वो कंपनी है, जैसे मैंने भविष्य में आप लोगों को बताया था कि ऐसी चीज़ें बहुत ही हम लोग को कम देखने को मिल जाती है। कौन सी चीज़ें कम देखने को मिल जाती है कि जो सब्सिडरी कंपनी होती है वो उसके पेरेंट होल्डिंग कंपनी को क्या कर ले, टेक ओवर कर ले, खरीद ले करके। बहुत ही रेयर सिनेरियो में ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाती है। मतलब छोटी कंपनी ने क्या कर लिया, बड़ी कंपनी को खरीद लिया, राइट। एंड ऑब्वियसली इसका अर्थ क्या है कि बड़े कंपनी के जो प्रमोटर है, जो कंपनी के मालिक है, उन्होंने क्या किया, अपने शेयर्स पहले यहाँ पे अपने सब, वो जो सब्सिडरी कंपनी थी उसको बेच दिए। सो क्या वो पूरे बेचे थे? नहीं, पूरे नहीं बेचे थे, तो कुछ हिस्सा उनका पेंडिंग था। एंड इसलिए मैंने आप लोगों को बताया था इसके पहले, ये जो खबर शायद से दो हज़ार बीस इक्कीस के आसपास शायद से कुछ आई थी, अभी एग्जैक्टली मुझे डेट याद नहीं है, बट तभी मैंने आपको कहा था कि देखिए अभी ये इतना अपना कंपनी का जो ओनरशिप है वो अपने सब्सिडरी को बेच रहा है, तो बाकी भी बचा हुआ है उसका लेकर क्या वो अचार डालेंगे? वो डेफिनेटली वो आगे भविष्य में कभी ना कभी तो वैल्यूएशन अच्छा मिल जाएगा, स्टॉक जब हायर लेवल का रहेगा वो उसको बेच देंगे। एंड वही सारी बातें मैं जो मैंने पहले आपको बताई थी एक डेढ़ दो साल पहले, वो आज के दिन सारी हम लोग को हकीकत में तब्दील होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। यही इसके रिलेटेड सबसे बड़ा खतरा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा था। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर मैं वापस आना चाहूँगा। आप चेक कर सकते हैं प्रमोटर के पास पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग थी, 2020 की बात कर रहे हैं, उसमें से फॉडलर की बात करें तो 50% की होल्डिंग सिर्फ इन्हीं के पास थी, राइट। एंड बाद में जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि उन्होंने क्या किया था, पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग, बाद में देखो प्रमोटर की होल्डिंग 54 हो गई, तो 50 में से 32% इन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया था, फॉडलर जी ने यहाँ पे बेच दिया था। कंपनी जी तो नहीं बोलना चाहिए, बट जस्ट आपको बताना चाहूँगा, तो 50 से 32 हो गया, तो वो इनका क्लियर कट हो चुका था कि इनको यहाँ पे क्या करना है, अब जो अपनी कंपनी है वो उनको सब्सिडरी को बेचकर एग्जिट ही करना है। तो इतना बड़ा माल उन्होंने बेच दिया और ये पहले ही सारी चीज़ें सामने क्लियर हुई थी। सो बाकी बचा हुआ अभी देखा गया तो 50 में से 32 यहाँ पे मतलब इतना नीचे आ गए, तो ये 32 आज नहीं तो कल वो बेचने वाले थे, धीमे धीमे करके कम ही हो रहा था, 31.88 यहाँ पे हुआ था। एंड फाइनली आज ही खबर वो सामने आते हुए देखने को मिली कि अपनी पूरे हिस्सेदारी को अप्रॉक्सीमेटली पूरे हिस्सेदारी को बेचने की कोशिश उन्होंने यहाँ पे की ब्लॉक डील ब्लॉक डील के चलते। सो थोड़ा इसी से रिलेटेड अभी हम लोग क्या कर लेते हैं, आर्टिकल को पढ़ लेते हैं तो आपको और क्लैरिटी मिल जाएगी। सो आप देख सकते हैं GMM Pfaudler लगभग 18% गिरा, नीचे से थोड़ा सा रिकवर हुआ इसलिए ठीक है, वरना जोरदार गिरावट थी। एंड उसके पिछले 5 साल के हिस्ट्री को अगर हम लोग निकाले तो इतना जोरदार वो आज तक नहीं गिरा था। बीच में एक बार OFS जैसी चीज़ें हुई थी तब भी इतना नहीं गिरा जितना कि आज हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है। तो ऐसा क्या हुआ है, तो ये सारी चीज़ें अभी पढ़ लेते हैं जो शुरुआत में मैंने आपको बताया। GMM Pfaudler 18% से ज़्यादा गिरा फ्राइडे के दिन, ठीक है, पाँच साल के इसमें सबसे बड़ी गिरावट हुई, ये तो हेडलाइन में ही पढ़ लिया था। हाँ, अभी आ जाते हैं मुद्दे की बात। In the report that the one of its promoters will sell a majority stake in the glass link equipment maker, मतलब GMM Pfaudler की यहाँ पे बात हो रही है। So one of the majority stake and promoter की बात, मतलब वही जो अभी मैंने आप लोगों को नाम दिखाया है उसी की बात हो रही है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो नाम अभी मैंने आप लोगों को दिखाया था कि जो प्रमोटर एंटिटी है announce a sale of 1.34 करोड़ शेयर्स। अगेन कहना चाहूँगा ये रुपीज़ नहीं है, नंबर ऑफ शेयर्स है, जो कि कितना होता है स्टेक का लगभग लगभग ट्वेंटी, मतलब थर्टी परसेंट ही बोल दो, राउंडेड फिगर ले लेते हैं। इतना बड़ा अमाउंट वो बल्क डील के चलते यहाँ पे बेचने की कोशिश यहाँ पे हो रही थी, नियर बाय ढाई हज़ार करोड़ के आसपास। मतलब प्रमोटर मतलब एक बेचने की वो बात सामने आ रही है, बट इतना बड़ा थर्टी परसेंट माल कौन बेचता है, राइट। वैसी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। एंड प्रॉब्लम जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि इतना बड़ा वो माल बेचने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, सो खरीदने के लिए भी उतनी सारी मतलब पार्टियाँ तो चाहिए। तो फिलहाल तो रिपोर्ट के जरिए ये चीज़ें सामने आ रही है, हमें वापस एक बार लेट नाइट चेक करना पड़ेगा, सारा अपडेट सामने आएगा तब। बताया जा रहा है कि पूरा का पूरा माल भी बेचा नहीं गया है, बताया ये जा रहा है कि 80 लाख के करीब शेयर्स बेचे जा चुके हैं, बाकी का चीज़ अभी भी पेंडिंग है। ये फिलहाल चीज़ें बोली जा रही है, मैं अगेन कहना चाहूँगा, स्पष्ट करना चाहूँगा, लेट नाइट हम लोग को इससे रिलेटेड पूरा डेटा सामने क्लियर आते हुए देखने को मिलेगा, तब सारी चीज़ें क्लियर यहाँ पे हो सकती है। बट फिलहाल जो एविडेंस सामने आ रहे हैं उसमें ये पता चल रहा है कि 80 लाख शेयर्स ही बेचे जा चुके हैं। बैलेंस अगर मैं रफली मोटा मोटी बात करूँ 50 लाख शेयर्स शायद से अभी भी बेचना यहाँ पे बाकी है, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं। सो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है ये डील जैसे पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी, बैलेंस भी वो अपने शेयर होल्डिंग को होल्ड करके क्या करेंगे, वो भविष्य में बेचेंगे बेचेंगे। तो प्रमोटर की होल्डिंग कितनी थी अभी GMM Pfaudler में 56, वो हम लोग को गिरकर 26% तक जाते हुए देखने को मिलेगी। ऑब्वियसली आप चेक कर सकते हैं, देखिए प्रमोटर होल्डिंग कितना है 56.06, 30% वो ऑलमोस्ट बेचने की बात कर रहे हैं, तो माइनस कीजिए तो सीधा सीधा 26 के आसपास हम लोग को देखने को डेटा यहाँ पे मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और रिसर्च किया तो एनएससी के हिसाब से, डेटा के हिसाब से एक डेटा सामने आ रहा है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया 80 लाख के आसपास। तो ये देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि फिलहाल अबाउट अ 1.09 करोड़ शेयर्स यहाँ पे फिलहाल तो हम लोग को, अ, चेंज इन हैंड्स होते हुए देखने को मिल रहे हैं एनएससी के हिसाब से। मतलब अभी भी देखा गया तो जो 1.32 करोड़ के आसपास, तो अभी भी बहुत सारे लाखों के शेयर्स उनके पास हम लोग को अभी भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। जैसे मैंने बोला ना कि इतना बड़ा वो माल अगर बेच रहे तो खरीदने वाली भी पार्टी सामने उतनी यहाँ पे होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। अभी आ जाते हैं दोस्तों सबसे बड़े प्रॉब्लम वाली बात। देखिए शेयर बेचना ये कोई मतलब ऐसी बात नहीं कि गलत बात है करके, बट प्रॉब्लम क्या आ जाती है कभी कभी कि किस दाम के ऊपर उन्होंने बेचे हैं। जैसे कि अभी हम लोगों ने क्लोजिंग देखी थी, क्लोजिंग कितने पे थी 1924, प्रीवियस क्लोजिंग, पॉइंट डेसिमल छोड़ देते हैं। एंड फिलहाल तो जो उन्होंने माल बेचा है वो बताया जा रहा है कि 1700 पे उन्होंने ऑफर किया है, कितना 1700 के आसपास, तो मतलब कितना डिस्काउंट के ऊपर होता है। तो चलिए इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, इंटू हंड्रेड करेंगे, divide by original previous price कितना था 1924 था, राइट। तो ये देखिए लगभग लगभग 11.64 का डिस्काउंट, इतना मेगा डिस्काउंट, साढ़े ग्यारह परसेंट का डिस्काउंट के ऊपर उन्होंने माल यहाँ पे बेचा है। एंड वो माल बेचा तो ठीक है, बट पूरा का पूरा माल मतलब थर्टी परसेंट उनका मंशा तो पूरा का पूरा एग्जिट लेने का ही है, सो, आप देख सकते हो कि ये सारा जो वाइब फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये सुनकर चीज़ें बिल्कुल भी अच्छी फिलहाल तो देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही है। एंड उसी का परिणाम है फिलहाल तो हम लोग को GMM Pfaudler गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी इमीडिएटली लोगों का ये भी सवाल यहाँ पे जरूर रहेगा, सर तो क्या इसको हम लोग फ्रॉड मान ले, गड़बड़ मान ले? तो देखिए वैसी कोई फ्रॉड गड़बड़ वाली बात नहीं है, बट एक पॉइंट ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि ऐसी चीज़ें हम लोगों को इसके पहले भी देखने को मिली। कौन सी चीज़? कि जब भी माल ऐसा किसी को बड़ा बेचना होता है तो ये स्टॉक ज़बरदस्त रॉकेट की तरह भागता है। इसके मतलब ये इधर भागा है एंड अभी आल माल बेचने की बात सामने आई तो इसके पहले भी हम लोगों ने देखा था कि OFS से रिलेटेड ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। एंड इससे रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन भी चल रहा था सेबी से रिलेटेड, अगर आप गूगल करके भी देखोगे तो इनसाइडर ट्रेडिंग से रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन चला था, इससे रिलेटेड अभी तक तो कोई डेटा सामने यहाँ पे आया नहीं है। एंड वो भी OFS जो उन्होंने लाया था बोलने के लिए थर्टी परसेंट के लिए था, एक्चुअल में अगर देखा गया तो टॉप लेवल से फिफ्टी परसेंट स्टॉक गिरते हुए देखने को मिला था। वो भी चीज़ें ठीक है, बट उसमें भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हुई थी कि OFS लाने के कुछ ही दिन पहले यहाँ पे हम लोग को जो securities lending and borrowing SLB की अगर हम लोग बात करते हैं, वहाँ पे कि, किसी ने तो शॉर्टिंग करके रखी थी, राइट। कुछ स्टॉक्स हम लोग को मतलब हर स्टॉक कोई फ्यूचर एंड ऑप्शन में तो नहीं रहते हैं, तो फिर बड़ा चंक में शॉर्ट करके कैसे कमाया जाता है, तो एसएलबी के थ्रू ये चीज़ें की जाती है, बट उसके लिए बहुत सारा पैसा चाहिए। तो ये भी चीज़ हम लोग को पहले देखने को मिली थी कि किसी ने पहले ही शॉर्टिंग करके रखी थी, बाद में OFS की खबर आई एंड स्टॉक पचास परसेंट गिर गया। तो ये पहले ऐसे हम लोग को चीज़ें होती हुई देखने को यहाँ पे मिली थी। एंड अभी की अगर हम लोग बात करें तो ये इतना ज़बरदस्त तेज़ी हम लोग को यहाँ से यहाँ पे भागते हुए देखने को मिला। एंड अभी फिलहाल प्रमोटर एग्जिट होते हुए देखने को मिल रहे थर्टी परसेंट की होल्डिंग फिलहाल तो उन्होंने बेची है, जो कि ऑलरेडी वेल नोन था, क्योंकि पेरेंट कंपनी को इस बिजनेस में रहना ही नहीं था, इसलिए तो उन्होंने सब्सिडरी को माल बेचा था। तो बाकी बचा हुआ भी जैसे मैंने आपको बताया था कि भविष्य में ये चीज़ आज नहीं तो कल होने ही वाली है। सो तो ये सबसे बड़ी रिस्क ही थी कि ये कंपनी जब भी टॉप लेवल पे जाएगी, आज नहीं तो कल इस प्रकार का न्यूज़ यहाँ पे सामने आने ही वाला था, वो फिलहाल हम लोग को सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। नो डाउट बिजनेस वाइज के हिसाब से देखा गया तो कंपनी बहुत ही शानदार है, बट इस प्रकार की जब हरकतें हम लोग को देखने को मिल जाती है तो इसके चलते ये खूबसूरत कंपनी भी बहुत सारे लोगों के पोर्टफोलियो से दूर ईजिली यहाँ पे हो जाती है। सो ज़रूर आप अपनी राय भी कमेंट सेक्शन में यहाँ पे रख सकते हो कि ये जो सारा डेवलपमेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है इसके चलते आपकी राय यहाँ पे क्या है। सो यहाँ पे इतनी ज़बरदस्त गिरावट क्यों, इसके पीछे का रीज़न क्या है, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दी है। एंड अगेन कहना चाहूँगा, क्या मैटर पूरा खत्म हुआ है तो वो देखना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको कहा कि प्रमोटर 1.32 करोड़ सारा का सारा माल बेचना चाहते हैं, अभी कितना बेचा जा चुका है एंड बैलेंस कितना बाकी है वो देखना बाकी है। अगर बैलेंस बहुत ज़्यादा रहेगा तो भविष्य में आज नहीं तो कल वो बेचेंगे ही बेचेंगे। इनकी होल्डिंग 50% के आसपास थी, वो वही उन्होंने बेचकर 30 के लाए और बाकी की भी वो बेचना चाहते ही है, तो बैलेंस भी वो रखकर क्या करेंगे, वो बेचेंगे ही बेचेंगे। तो बैलेंस क्या बेचा जा चुका है पूरा या फिर अभी भी कुछ बचा है, वो देखना अभी हमारे लिए नेक्स्ट नेक्स्ट टास्क रहेगा। एंड वो भी वो भविष्य में कभी ना कभी अच्छी तरीके से उसको बेचकर कंप्लीटली एग्जिट यहाँ पे ले सकते हैं। सो आशा करता हूँ पूरा सिनेरियो आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो आप चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।